हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Study With Sujeet में। तो दोस्तों आज हम देखेंगे Question Bank 2022, यानी कि इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे बायोलॉजी के 2021 से 2009 तक जितने भी प्रश्नोत्तर हमारे बोर्ड एग्जाम में पूछे गए हैं उन सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को आंसर जानेंगे। अगर इस वीडियो को आप लोग अंत तक देखते हैं तो इस वीडियो से आप 90% क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में प्रीवियस ईयर ही रहता है, तो कृपया इसे लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए बारी-बारी से देखते हैं प्रश्न को। ये वीडियो थोड़ा सा लंबी हो सकती है तो आप इस वीडियो को एक से दो बार में देख सकते हैं। तो इस वीडियो में चलिए 2021 के में पूछे गए सही प्रश्नों को जानेंगे और उसके बाद 2020 और उसके बाद 2019, इसी प्रकार से 2009 तक देखेंगे। प्रश्न है कि ओपेरन मंडल क्या प्रदर्शित करता है? जीन का संश्लेषण, जीन का एक्सप्रेशन, जीन का रेगुलेशन और जीन का फंक्शन। तो ओपेरन मंडल यह प्रदर्शित करता है जीन का रेगुलेशन। याद रखेंगे नहीं कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से किसका पुष्पासन खाया जाता है? तो यह खाया जाता है सेब का। याद रखें यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तीसरा नंबर प्रश्न है कि डीएनए निम्न में से किसका आनुवंशिक पदार्थ होता है? तो यह होता है बैक्टीरियोफाज का, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न की पारिस्थितिकी तंत्र की आहार श्रृंखला में ऊर्जा का प्रवाह कौन करता है? एक दिशीय, द्विदिशीय, बहुदिशीय और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पारिस्थितिकी तंत्र में कि आहार श्रृंखला में ऊर्जा का प्रवाह एक दिशीय करता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में से कौन एक जैविक खाद नहीं है? इनमें से कौन एक जैविक खाद नहीं है? तो वह होता है बेसिलस थुरिंजिएंसिस, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बायोलॉजी में क्या होता है कि अधिकतर शब्द आपको इंग्लिश में ही देखने को मिल, मिल जाते हैं। अजोला हो गया, ये सभी इंग्लिश शब्द है। प्रश्न की क्षय रोग का संक्रमण मुख्यतः किसके द्वारा होता है? तो क्षय रोग का संक्रमण यह होता है हवा के द्वारा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जैव रिएक्टर अनुकूलतम पारिस्थितिकी में क्या निर्माण होता है? तो इसमें उत्पाद का निर्माण होता है जैव रिएक्टर अनुकूलता में, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है कि किस फल में बीज चोल पाया जाता है? ये बहुत बार हमारे बोर्ड एग्जाम में पूछा जा चुका है कि किस फल में बीज चोल पाया जाता है, तो यह पाया जाता है लीची में, यानी कि option number A sorry B इसका राइट आंसर हो जाएगा लीची। और एसओ टू प्रदूषक का सूचक होता है, तो एसओ टू प्रदूषक का सूचक होता है यह होता है लाइकेन का, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और कवक, कवक और शैवाल का मिश्रण कवक प्लस शैवाल से लाइकेन बनता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सॉरी शैवाल बनता है, याद रखिएगा। और एसओ टू प्रदूषण का सूचक होता है लाइकेन का, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। प्रश्न है कि शहद निर्माण कौन करती है? तो शहद निर्माण यह कार्यकर्ता मधुमक्खी करती है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नांकित में कौन सी बीमारी मुर्गियों में होती है? तो मुर्गियों में रानी खेत नामक बीमारी होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इडली एवं डोसा का आटा किस सूक्ष्मजीव के प्रयोग से बनाया जाता है? तो यह बनाया जाता है जीवाणु का, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। एगार, एगारोज किससे प्राप्त किया जाता है? तो एगारोज यह समुद्री घास से प्राप्त किया जाता है और जो आयोडीन होता है, आयोडीन ये भी समुद्री घास से ही प्राप्त किया जाता है। ओपरन मंडल किसने प्रस्तावित किया था? तो ओपरन मंडल यह जेकब और मोनाड के द्वारा प्रकाशित किया गया था, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न की ऋतुस्राव चक्र किसमें होता है? मनुष्य में, बंदर में, चिंपैंजी में और डी है इनमें से सभी। तो ऋतुस्राव यह इनमें से सभी में होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। द्विखंडल, द्विखंडन किसमें पाया जाता है? तो द्विखंडन यह अमीबा में भी पाया जाता है और पैरामीशियम में भी पाया जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ए और बी दोनों में द्विखंडन पाया जाता है। प्रश्न है कि डीएनए अणु में साइटोसिन 18% है तो एडिनिन का प्रतिशत क्या होगा? तो एडिनिन का प्रतिशत 32% होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। विडाल परीक्षण किसकी पुष्टि के लिए किया जाता है? तो विडाल परीक्षण यह टाइफाइड के लिए किया जाता है, याद रखेगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। एच आई वी निम्न में से कोशिका पर आक्रमण करता है, तो एच आई वी या टी हेल्पर कोशिका पर आक्रमण करता है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और एच आई वी का फुल फॉर्म होता है ह्यूमन इम्यून डेफिशिएंसी वायरस हो जाता हो जाएगा एच आई वी का फुल फॉर्म। तो टी हेल्पर कोशिका इसका राइट आंसर हो जाएगा डी।
प्रश्न है कि ऐसे पदार्थ जिनके प्रति प्रतिरक्षा अनुक्रिया होती है उन्हें क्या कहते हैं? तो उसे हम लोग एंटीजन कहते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा एंटीजन। एलर्जी के कारण निकलने वाले रसायन क्या होते हैं? तो एलर्जी के कारण जो रसायन निकलता है उसे हम लोग हिस्टामिन और सीरोटिन टोनिन कहते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ए और बी दोनों में एलर्जी के रसायन पाए जाते हैं। निम्न में से कौन नर युग्मक के संयोजन कर भ्रूणपोष बनाता है? तो इनमें से कौन नर युग्मक को संयोजन यानी कि एक साथ मिलाकर भ्रूण पोष बनाता है? तो वह होता है द्वितीय केंद्रक। याद रखिएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक जीन जोड़ा दूसरे जीन जोड़ा के प्रभाव को दबा देता है, इस घटना को क्या कहते हैं? तो इस घटना को एपिस्टेसिस कहते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ट्रांसफर आरएनए में पाए जाने वाले तीन क्षारकों का क्रम जो संदेशवाहक आरएनए कोडॉन से बंधता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे एंटीकोडोन कहते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ट्रांसफर आरएनए में पाए जाने वाले तीन क्षारकों का क्रम जो संदेशवाहक आरएनए कोडॉन से बांधता है उसे एंटीकोडॉन कहते हैं। याद रखिएगा, दो नंबर में भी दो से तीन बार अभी तक पूछे जा चुका है कि एंटीकोडॉन क्या है, तो इसे आप लिख देते हैं तो फुल मार्क्स मिल जाएगा। बुचरेरिया बैंक्रोफ्टी जो आदमी में फाइलेरिया रोग पैदा करता है तो उस समूह को क्या है कहते हैं? तो उस समूह को हेलमिंथ कहते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अधिक अल्कोहल लेने से शरीर का कौन सा अंग सबसे ज़्यादा प्रभावित होता है? तो सबसे ज़्यादा प्रभावित यकृत होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मेंडल के नियम का एक अपवाद कौन सा है? तो वह अपवाद के रूप में संलग्नता हो जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन यौन संचारित रोग होता है? तो यौन संचारित रोग के रूप में सिफिलिस हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सिफिलिस, गोनोरिया, एड्स ये सभी यौन संचारित रोग होता है, यानी कि हमारे बोर्ड एग्जाम में तीनों में से एक जरूर पूछेगा, बार बार पूछता है तीनों में से एक। इसमें सिफिलिस पूछा है, या तो आने वाला एग्जाम में या तो गोनोरिया पूछेगा या तो एड्स पूछेगा। याद रखेगा, तीनों में से एक जरूर पूछता है यौन संचारित रोग के रूप में। अब प्रश्न है कि निम्न में से कौन विषाणु से होने वाली बीमारी नहीं है? तो इनमें से कौन विषाणु से नहीं होती है? तो वह नहीं होता डिप्थीरिया, यह जो विषाणु से नहीं होती, याद रखिएगा।
निम्नलिखित में कौन पशुपालन में सम्मिलित नहीं है? तो पशुपालन में कार्बनिक खेती जो होती है ये सम्मिलित नहीं है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न के निम्नलिखित में किसका संबंध माइक माइक्रोबायोलॉजी से नहीं है? तो माइक्रोबायोलॉजी से स्टेफेन हेल्स का नहीं है, याद रखिएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और प्रश्न है कि एंटीकोडॉन्स किस में पाया जाता है? तो एंटीकोडॉन्स यह पाया जाता है टी आर एन ए में, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मेंडल ने प्रतिपादित किया था, तो मेंडल ने आनुवंशिकता का नियम प्रस्तावित प्रतिपादित किया था, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और मेंडल ने अपने प्रयोग में मटर का प्रयोग किया जा किया था, याद रखेगा। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रश्न के पृथक्करण के सिद्धांत को और क्या कहते हैं? तो पृथक्करण के सिद्धांत को और इसे युग्मकों की शुद्धता का नियम कहते हैं, याद रखिएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नई प्रजातियों के निर्माण का महत्वपूर्ण कारक क्या है? तो इसका प्रमुख जो कारक होता है यह होता है उत्परिवर्तन, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। एकिडना क्या है? ये भी बार बार हमारे बोर्ड एग्जाम में पूछता है कि एकिडना क्या है। तो एकिडना एक प्रकार का योजक कड़ी होता है, याद रखिएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और प्रश्न है कि डोडो है, तो डोडो यह होता है विलुप्त प्रजाति होता है, यानी कि इस ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है कि निम्न में से कौन द्विगुणित संरचना है? बताना है कि इनमें से कौन द्विगुणित संरचना होता है। तो युग्मनज जो होता है यह द्विगुणित संरचना होता है, याद रखें, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन पौध जलोदभित है? सिंघाड़ा, नागफनी, शीशम, एकिसिया, इसमें से कौन जो पौधा है जो जलोदभित होता है? सिंघाड़ा जो होता है ये स, ये जलोदभित होता है। सर्टोली कोशिकाएं पाई जाती है, तो सर्टोली कोशिकाएं वृषण में पाई जाती है, यानी कि आदमी यानी कि पुरुष में पाई जाती है सर्टोली कोशिकाएं। मनुष्य यानी कि पुरुष में गुणसूत्र की संख्या क्या होती है? तो इनमें गुणसूत्र की संख्या चौवालीस प्लस एक्स वाई होता है, याद रखिएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। गेंडा अभ्यारण्य किस राज्य में अवस्थित है? तो गेंडा अभ्यारण्य यह असम में है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। बायोगैस में होता है। तो बायोगैस में क्या होता है कि कार्बन डाइऑक्साइड भी होता है, हाइड्रोजन भी होता है और मीथेन भी होता है, यानी कि डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इनमें से सभी में बायोगैस होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, क्रॉसिंग ओवर किस अवस्था में होता है? तो क्रॉसिंग ओवर या पेकिटिन अवस्था में होता है, याद रखें, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पीसीआर से किसकी जांच होती है? तो पीसीआर से एचआईवी का जांच होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है कि प्रत्येक जीवित पादप कोशिका से पूर्ण पौधा बन जाता है, इस गुण को क्या कहते हैं? तो इसे टीटोपोटेंसी कहते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न की आवृत बीजी पौधों के भ्रूण पोष में गुणसूत्रों की सूत्र गुणिता क्या होती है? तो इसकी गुणसूत्रता यह होती है थ्री एन, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जब संतति की उत्पत्ति एकल जनक द्वारा होती है तब यह क्या कहा जाता है? तो पूछा है कि जब संतति की उत्पत्ति एकल जनक द्वारा होती है तो इसे अलैंगिक जनन कहते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये भी प्रश्न दो नंबर में पूछता है कि अलैंगिक जनन क्या होता है, तो जब संतति की उत्पत्ति एकल जनक द्वारा होती है उसे हम लोग अलैंगिक जनन कहते हैं, याद रखिएगा। प्रश्न की मानव युग्मकों में गुणसूत्र की संख्या कितनी होती है? तो तेईस होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बहुत से विद्यार्थी यानी कि जानते होंगे कि छियालीस, लेकिन युग्मकों की संख्या तेईस होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। रेस्ट्रिक्शन एंजाइम है, तो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम एंडोन्यूक्लिएज होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और प्रश्न है कि राष्ट्रीय उद्यान में सुरक्षा प्रदान की जाती है, तो राष्ट्रीय उद्यान में सुरक्षा प्रदान यह फ्लोरा से भी किया जाता है, फाउंस, फाउना से भी किया जाता है और पारिस्थितिकी तंत्र से भी। सॉरी, एलोरा, एलोरा की और फाउना की होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इससे सुरक्षा प्रदान की जाती है ए और बी से, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और बावन प्रश्न के द्वितीयक उत्पादक किससे संबंधित होता है?
तो द्वितीयक उत्पादन यह संबंधित होता है शाकाहारी से, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और तिरपन नंबर प्रश्न की पाश्चुराइजेशन में गर्म करते हैं तो पाश्चुराइजेशन में केवल दूध को गर्म करते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है पराग भित्ति होती है तो पराग भित्ति यह होती है द्विस्तरीय में। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है कि टी लिम्फोसाइट उत्पन्न होता है तो टी लिम्फोसाइट यह अस्थि मज्जा में उत्पन्न होता है। ईरो आर वन एंजाइम का स्रोत क्या होता है? तो इको आर वन का सही जो स्रोत होता है यह होता है E coli. Option number B इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन कीटभक्षी पौधा है? तो कीटभक्षी पौधा के रूप में ड्रोसेरा और नेपेथिन्स होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए और बी दोनों। प्रश्न है कि निम्न में से कौन उभयलिंगी प्राणी है? तो आपको बताना है उभयलिंगी प्राणी के रूप में केचुआ होता है और केचुआ को किसान का मित्र भी कहा जाता है, याद रखिएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है कि क्लोरेला निम्न में से क्या है? बताना है शैवाल, जीवाणु, प्रोटोजोआ, एकल कोशिका प्रोटीन। तो क्लोरेला यह होता है शैवाल, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्लोरेला शैवाल होता है। क्राइजीन बालकृमि से किस फसल को बचाता है? तो क्राइजीन बालकृति से यह बचाता है कपास, कपास को बचाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है कि निम्न में से डीएनए में कौन से प्यूरिन बेस है? तो इनमें से बताना है किसमें प्यूरिन बेस होता है। तो यह होता है एडेनिन और गुआनिन में, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और कैंसर किस कारक से होता है? तो कैंसर यह ऑन्कोजीन्स के कारण होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सूक्ष्म प्रजनन निम्न में से क्या संभव करता है? तो सूक्ष्म प्रजनन यह करता है अलैंगिक प्रजनन, यानी कि ऑप्शन नंबर सूक्ष्म प्रजनन अलैंगिक प्रजनन संभव करता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न की आरएनए के पाइरीमिडीन में पाया जाता है, तो आरएनए के पाइरीमिडीन में साइटोसिन और यूरेसिल पाया जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न की ट्रिपल एंटीजन टीका का उपयोग किसके लिए नहीं होता है? तो टाइफाइड के लिए ट्रिपल एंटीजन टीका का उपयोग नहीं करता है, करते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है कि निम्न में से कौन ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो ग्रीन हाउस गैस के रूप में नाइट्रोजन नहीं होता है और वायुमंडल में नाइट्रोजन का प्रतिशत अठहत्तर प्रतिशत होता है वायुमंडल में। अब ब्रह्मांड में पूछे पूछेगा तो हाइड्रोजन का सबसे अधिक प्रतिशत होता है, याद रखिएगा। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान यह किस लिए प्रसिद्ध है? तो कान्हा राष्ट्रीय उद्यान यह बाघों के लिए प्रसिद्ध है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन आहार श्रृंखला का सही क्रम है क्रम है? तो आहार श्रृंखला का सही क्रम आपको बताना है। तो घास, बकरी और शेर, इस प्रकार से घास को बकरी खाएगा, बकरी को शेर खाएगा, ये सही श्रृंखला है। न्यूक्लियोसाइड है, तो न्यूक्लियोसाइड इनमें से बताना है कौन है, तो शुगर प्लस नाइट्रोजन युक्त बेस होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सत्तर नंबर प्रश्न है कि गैमिट निर्माण को क्या कहते हैं? तो गैमिट निर्माण को गैमिटोजेनेसिस कहते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से हम लोग 2021 के ऑल क्वेश्चन को देख चुके हैं। तो अब देखेंगे 2020 में पूछे गए सभी प्रश्नों के आंसर। इसी प्रकार से 2009 तक एक ही वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। तो चलिए हम लोग देखते हैं 2020 में पूछे गए सभी प्रश्नोत्तर के आंसर को। और ये 2020 में देखिए किस तरह का प्रश्न पूछा गया था। और यहाँ पे प्रश्न है कि पुनर्योगन डीएनए टीके क्या होता है? तो यह इम्यूनोजेनिक प्रोटीन होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ग्राफियन पुटक कहाँ पाया जाता है? तो यह मानव अंडाशय में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जीवाश्म सामान्यतः किसमें पाए जाते हैं? तो जीवाश्म सामान्यतः यह तलछटी चट्टान में पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नांकित में से कौन जलीय जंगली घास होता है? तो हाइड्रिला और जलकुंभी होता है, यानी कि डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बी और सी दोनों होता है, जो कि जलीय जंगली घास होता है। निम्नांकित में किसकी आनुवंशिक विविधता भारत में अत्यधिक है? तो सबसे अधिक आम की है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आम है जो राष्ट्रीय फल है भारत का। निम्न में से कौन प्रारंभ कूट है?
तो ए यू जी एवं जी यू जी है जो कि प्रारंभ कूट के रूप में है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि पौधे जो जलीय वातावरण में नहीं पाए जाते हैं वे हैं बबूल, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। टी आई प्लाज्मिड निम्नांकित में से किसमें, किससे प्राप्त किया जाता है? तो यह एग्रोबैक्टीरियम राइजो, राइजोजेंस एवं एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमेफेसियंस, यानी कि ए एवं सी, ए एवं बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा दोनों। कॉपर टी किससे बचाव का कार्य करता है? तो यह निषेचन क्रिया को, क्रिया से बचाव करता है कॉपर टी। यह खासकर लड़कियां यूज करती है, यानी कि स्त्री यूज करती है कॉपर टी का। अपघटक कैसे होते हैं? तो अपघटक या ऑर्गेनोट्रोप्स होते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नांकित में कौन संकटग्रस्त स्पीसीज है? तो वो होता है निपेस्थिस, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मनुष्य में ए बी ओ रक्त समूह क्या दर्शाता है? तो यह बहु अलील दर्शाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नांकित में बाह्य स्थानीय संरक्षण का उदाहरण कौन है? तो यह बीज बैंक होता है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन मोबाइल आनुवंशिक पदार्थ है? तो मोबाइल आनुवंशिक पदार्थ के रूप में ट्रांसपोजोन होता है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि मनुष्य में प्लाज्मोडियम की संकरण अवस्था क्या होती है? तो स्पोरोजोइट होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में कौन द्विगुणित संरचना है? तो युग्मनज है जो कि द्विगुणित संरचना होता है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। गोबर गैस प्लांट में कौन सा जीवाणु प्रयुक्त होता है? तो मिथेनोजेंस होता है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किस जनन परत से रक्त तथा परिवहन तंत्र का उद्भव होता है? तो यह मीजोडर्म से, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आरएनए के आधार पर अनुक्रम A U C G C C U G A का सही आधार अनुक्रम डीएनए में क्या होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा B T A G C G G A C T होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नील हरित शैवाल किस खेत के लिए उपयोगी जैव उर्वरक है? तो यह चावल के लिए होता है उपयोगी खासकर।
ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स कब बनता है? तो यह डीएनए के पश्चगामी स्ट्रैंड में बनता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पक्षियों तथा तितली का डैना कैसा अंग होता है? तो यह असमजात अंग होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। टर्नर्स सिंड्रोम में कितने गुणसूत्र होते हैं? तो इसमें 45 गुणसूत्र होते हैं टर्नर्स सिंड्रोम में। जल में कोलाई की अधिकता किसकी सूचकांक होता है, यानी कि सूचक होता है? तो यह वाहित मल जल प्रदूषक के। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नांकित में कौन कैंसर कोशिकाएं हैं? तो कैंसर कोशिकाएं के रूप में हेला कोशिकाएं होती है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। Z Z upon Z W तरह का लिंग निर्धारण किसमें देखा गया है? तो वह मोर में देखा गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अदरक में कायिक प्रवर्धन किसके द्वारा होता है? तो यह राइजोम के द्वारा होता है। अम्लीय वर्षा का पीएच मान कितना होता है? तो चार हो, होगा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, ट्रांसजेनिक सुनहरे धान में किस विटामिन की प्रचुर मात्रा पाई जाती है? तो इसमें विटामिन ए सबसे अधिक पाई जाती है। निम्नांकित में प्लाज्मिड कौन है? तो प्लाज्मिड के रूप में पी बी आर तीन सौ बाईस है, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न, निम्नांकित में से जैव आवर्धीकरण का कारण किसे माना जाता है? तो वो होता है पारा एवं डीडीटी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाए, ए एवं बी दोनों दोनों को आवर्धीकरण का कारण माना जाता है। कौन सा पिरामिड कभी उल्टा नहीं होता है? तो वो होता है ऊर्जा, ऊर्जा का ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तैंतीस नंबर प्रश्न के सिल्क धागे में कौन सा प्रोटीन होता है? तो सिल्क धागे में फ्री फ्रीब्रोइन होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नांकित किसमें पादप कायक अगुणित होता है? तो होता है ब्रायोफाइटस में, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न को देखेंगे और यहाँ पे प्रश्न के एंटीबॉडीज जो हमारे शरीर में हैं वे क्या हैं? तो वे ग्लाइकोप्रोटीन होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मनुष्य निम्नांकित में से किस ऑर्डर तथा किस कुल का सदस्य है? तो मनुष्य यह प्राइमेट्स तथा होमिनिडी का सदस्य होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जी ए ए टी टी सी निम्नांकित किसका रिकॉग्निशन साइट है? तो वो होता है इको आर आई का। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। भ्रूण पोष वाले बीजों को क्या कहा जाता है? तो इसे हम लोग एंडोकॉर्पिक कहेंगे। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि प्रकाश रासायनिक धुंध में निम्नांकित में से क्या नहीं पाया जाता है? तो इसमें कार्बन डाइऑक्साइड नहीं पाया जाता है। सी डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पॉलीमरेज श्रृंखला अभिक्रिया का क्या कार्य होता है? तो यह डीएनए प्रवर्धीकरण का कार्य करता है। वायु परागकण किसमें नहीं होता है? तो वायु परागकण यह सेल्बिया में नहीं होता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। रिट्रो विषाणु निम्नांकित किस बीमारी का रोग जनक है? तो वो होता है एड्स का। दोस्तों 2020 का प्रश्न खत्म हो चुका है, तो चलिए हम लोग 2019 के सभी प्रश्नों को देखते हैं बारी बारी से। तो और यहाँ पे 2019 के प्रश्नों को देखेंगे तो और यहाँ पे 2019 का प्रश्न आ चुका है। तो यहाँ पे प्रश्न की आर एन ए आई का प्रयोग रोगाणुओं को नियंत्रित करने हेतु किस पौधों, पौधे में किया जाता है? तो इसे हम लोग तंबाकू के पौधे में करते हैं। क्राई आई ए बी किसे नियंत्रित करता है? तो यह कपास के कीटों को नियंत्रित करता है। मृदा में नाइट्रोजन स्थिरीकरण हेतु हम किसका प्रयोग कर सकते हैं? तो नीलहरित बैक्टीरिया का। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ट्रांसजेनिक मूसों यानी कि चूहों का प्रयोग किसके लिए कर सकते हैं? तो वैक्सीन की सुरक्षात्मक जांच हेतु इसे कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम जाने जाते हैं। तो यह खासकर आणविक कैंची के रूप में जाने जाते हैं रे-, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम। जलधारणा, जलधारण क्षमता इनमें से किसका गुण है? तो होता है मृदा का। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। किसी खास समय एवं स्थान में किसी खास आबादी में मृत्यु की संख्या को क्या कहते हैं? तो इसे हम लोग मोर्टेलिटी कहेंगे। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। लेक ओपेरॉन किसका प्रतिनिधि है? तो यह खासकर अनुदेशी यहाँ पे मिटा गया है क्रियाविधि का, और बी भी सही है, दमनकारी जीन क्रियाविधि का, और सी भी सही है, गृह संचालन जीन संरचना का, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी का लेक ओपेरॉन प्रतिनिधि होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, सिकल कोशिकाएं एनीमिया किस प्रकार का रोग है? तो यह ऑटोसोम संबंधित रोग होता है सिकल कोशिका। परिपक्व शुक्राणु के शीर्ष पर एक टोमिनुमा संरचना पाई जाती है, तो उसे हम लोग क्या कहेंगे? तो इसे हम लोग एक्रोसोम कहेंगे। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ब्रीवरी का संबंध किससे होता है? तो सेक्रोमाइसिस से होता है। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। बाहरी डीएनए को मेजबान कोशिका में लाने हेतु किसका उपयोग कर सकते हैं? तो इसमें हम लोग जीन गन और माइक्रो पिपेट यानी कि सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ए एवं बी दोनों का उपयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न को देखेंगे और यहाँ पे प्रश्न कि स्त्री दल चक्र पुष्पों में बना है, तो यह उपयुक्त सभी से बना है, यानी ओवरी, स्टाइल, स्टिग्मा, यानी कि डी इसका राइट आंसर हो जाए, उपयुक्त सभी से बना होता है। एस एल मिलर किससे संबंधित है? तो यह खासकर जीवन की उत्पत्ति एवं विकास से संबंधित है एस एल मिलर। यूरेसिल किससे संबंधित है? तो यूरेसिल यह आरएनए से संबंधित होता है। A M P power R gene किसमें प्रतिरोधक क्षमता विकसित करने हेतु उत्तरदायी होता है? तो यह प्रतिजैविक में होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कार्बनिक या जैविक विकास से पूर्व रासायनिक विकास हुआ था, इसकी अवधारणा किसके द्वारा दी गई? तो यह आई ए आई ओपेरिन तथा जे बी एस हेल्डेन द्वारा दी गई थी। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बेलिसनेरिया के पुष्प हैं, तो बेलिसनेरिया के जो पुष्प होते हैं वो होते हैं जल परागित। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की पादपों में एम्फीबियम उभय अस्थायी किससे संबंधित होता है? तो यह खासकर ब्रायोफाइटा से संबंधित होता है। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बी लिम्फोसाइट्स का निर्माण कहाँ होता है? तो यह अस्थिमज्जा में होता है। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अफीम किससे प्राप्त होता है? तो यह अफीम पापावर सोमनीफेरम से प्राप्त होता है। ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऐच्छिक जीन के बहुलीकरण हेतु किसका उपयोग कर सकते हैं? तो इसमें हम लोग पीसीआर का उपयोग कर सकते हैं, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न के युग्मक सामान्यतः किस प्रकार के होते हैं? तो यह हेप्लॉइड यानी कि एक गुणक होते हैं। पिसीकल्चर यानी कि मत्स्य पालन किससे संबंधित है? तो यह जलीय जंतुओं से संबंधित होता है मत्स्य मत्स्य पालन। एफ टू संतति की बाह्य लक्षणीय अनुपात अपूर्ण प्रभावित की स्थिति में क्या होता है? तो इसमें एक अनुपात दो अनुपात एक होता है। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जैव रिएक्टर अनुकूलतम परिस्थिति में क्या निर्माण करता है? तो यह धान, सॉरी, जैव रिएक्टर अनुकूलम परिस्थिति में यह निर्माण करता है उत्पादक भी, जी, जीव भी, माध्यम भी, यानी कि डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये सभी उत्पादक निर्माण करता है। ताइचुंग इनमें से किसकी किस में होता है? तो यह धान की होती है ताइचुंग। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। गर्भाशय किससे संबंधित होता है? तो यह मादा स्त्री जनन तंत्र से संबंधित होता है। इनमें से कौन सी गलत जोड़ी है? तो टी बराबर यू जो गलत जोड़ी है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चरम समुदाय किस किस क्षेत्र में पाया जाता है? तो यह संतुलित क्षेत्र में पाया जाता है चरम समुदाय। डीएनए सांचे पर आरएएन के निर्माण को क्या कहते हैं? तो इसे हम लोग ट्रांसक्रिप्शन कहेंगे। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ईस्ट में प्रजनन मुख्यतः किसके माध्यम से होता है? तो यह विखंडीकरण के माध्यम से होता है। ट्राई ट्राई सॉरी ड्रायोपिथिक्स इनमें किसके अधिक समान थे? तो यह एप के समान थे। क्षय रोग का संक्रमण मुख्यतः किसके द्वारा होता है? तो यह हवा के द्वारा होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाए। कुछ रोगों को कुछ रो कुछ रोगों की शीघ्र एवं सही पहचान हेतु हम किसका प्रयोग कर सकते हैं? तो इली इलाइजा यानी कि इलिसा का प्रयोग कर सकते हैं। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो 2019 का प्रश्न खत्म हो चुका है। तो अब देखेंगे 2018 के प्रश्नों को, और यहाँ पे आ चुका है 2018 के सभी प्रश्नों को आंसर जानेंगे। तो चलिए 2018 के प्रश्नों को देखते हैं। और यहाँ पे फर्स्ट नंबर प्रश्न है कि एक स्वस्थ महिला के पूरे जीवन काल में उत्पन्न कुल अंडों की संख्या कितनी होती है? तो 400 होती है। ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो 2018 का जो परीक्षा होता है वह इतिहास का यानी कि बिहार बोर्ड का सबसे भारी परीक्षा हुआ था।
और यहाँ पे दूसरा प्रश्न के गर्भाशय में कॉपर टी के एक प्रभावी एवं अंतःगर्भाशयी युक्ति होने का मुख्य कारण क्या है? तो होता है गर्भाशय में कॉपर आयन मोचित होने के कारण शुक्राणुओं की भक्षकाणु क्रिया में वृद्धि। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नांकित में से किस पौधों की प्रजातियों में बीज का उत्पादन असंग जनन द्वारा होता है? तो यह एस्ट्रेसिया एवं घास के। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, एक ही स्थान पर उपस्थित रहने वाले जीन जिनकी विभिन्न अभिव्यक्ति हो क्या कहलाते हैं? तो इसे हम लोग बहुअलील कहेंगे। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सबसे अधिक तथा सबसे कम जीन वाले मानव गुणसूत्र इनमें से कौन है? तो गुणसूत्र एक एवं वाई है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दात्र कोशिका अरक्तता प्रदर्शित करता है, तो यह खासकर प्लियो प्लियोट्रॉपी प्रदर्शित करता है। इसका राइट आंसर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑस्ट्रेलिया के शिशुधानी प्राणियों के अनुकूली विकिरण इनमें से किसका उदाहरण है? तो यह उदाहरण हो सकता है अभिसारी क्रम विकास का। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इक्कीसवें गुणसूत्र के ट्राइसोमी से कौन सी अनुवांशिक बीमारी होती है? तो यह डाउन सिंड्रोम होती है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नाइन प्रश्न है कि एक सामान्य दृष्टि वाली महिला जिसके पिता वर्धांध है की शादी एक सामान्य दृष्टि वाले पुरुष से होती है, तब उसके होने वाले पुत्र एवं पुत्री में वर्धांधता की संभावना इनमें से क्या होगी? तो यह पचास परसेंट वर्धांध पुत्र एवं पचास परसेंट सामान्य दृष्टि वाले पुत्री को जन्म दे सकते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रतिजैविक प्रतिरोधी जीवाणु का प्रादुर्भाव इनमें से किसका उदाहरण होता है? तो यह ट्रांसडक्शन का उदाहरण होता है। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ग्यारहवां प्रश्न के सुकेंद्रीय में T R N A five S R N A एवं S N R N A के अनुलेख में इनमें से कौन अंतर्ग्रस्त होता है? तो यह आर एन ए पॉलीमरेज थ्री का होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक बालक का रुधिर वर्ग ओ है तथा उसके पिता का रुधिर वर्ग बी है, तो उसके पिता का जीन प्रारूप इनमें से कौन होगा? तो यह ए ओ ए मतलब आई ओ आई बी हो, हो सकता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। फ्लेवर सेवर इनमें से क्या है? तो यह परजीवी टमाटर होता है, फ्लेवर सेवर।
नेक्स्ट प्रश्न है, प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज डीएनए के एक विशिष्ट शाखा अनुक्रम को पहचानते हैं। तो इसे हम लोग पैलिंड्रोमिक न्यूक्लियोटाइड अणुओं से पहचान पाते हैं, यानी कि ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, पैलिंड्रोमिक न्यूक्लियोटाइड अणुओं। किसी भी जीन की अनभिव्यक्ति इनमें से किसके द्वारा संपादित होती है? तो इसमें छोटा व्यक्तिकारी आरएनए और एंटीजेंस आरएनए यानी कि ए एवं बी दोनों सही है। सर्वप्रथम क्लिनिकल जीन चिकित्सा का उपयोग किसके लिए किया जाता है? तो यह खासकर एडिनोसिन डीएनए डीएमिनेज की कमी के का के लिए इसका उपयोग करते हैं क्लिनिकल जीन चिकित्सा का। ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, जी ए ए टी टी सी किस प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज का अभिज्ञान स्थान है? तो यह इको आर आई का होता है। सर्वप्रथम निर्मित, यहाँ पे आई नहीं वन है। सर्वप्रथम निर्मित परजीवी गाय का नाम इनमें से कौन था? तो सर्वप्रथम परजीवी यानी कि निर्मित परजीवी गाय का नाम था रोजी। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा रोजी। इनमें से कौन सा निमेटोडा तंबाकू के पौधे की जड़ों में जड़ों को संक्रमित करता है? तो इनमें से जो मेलाइडिडोजिन इनको गिनीटा जो संक्रमित करता है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आणविक तकनीक जिनमें जिसमें किसी भी इच्छित जीन की अनेकों प्रति इनविट्रो संश्लेषित की जा सकती है क्या कहलाती है? तो यह पीसीआर कहलाएगी। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, जीवाणु की कोशिका भित्ति को तोड़कर उसके डीएनए एवं अन्य बृहत जैव अणुओं को मुक्त करने हेतु इनमें से कौन सा एंजाइम्स प्रयुक्त होता है? तो इसमें हम लोग सेलुलोज का प्रयोग करते हैं। इनमें से कौन स्व प्रतिरक्षा रोग कहलाता है यानी कि उदाहरण होता है? तो इनमें से दमा का उदाहरण होता है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। तंबाकू के सेवन में से शरीर में कौन सा उपापचयी परिवर्तन शीघ्र परिलक्षित होता है? तो इनमें से अधिवृक्क ग्रंथि के उद्दीपन, कैटे कैटेकोलेमीन का रक्तस्राव और व्यक्ति के रक्तचाप तथा हृदय स्पंदन की दर में एकाएक वृद्धि, यानी कि सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए एवं बी दोनों। नेक्स्ट प्रश्न है, उच्च पैदावार एवं रोग प्रतिरोधी सोनालिका एवं कल्याण सोना किस, किसकी किस्में हैं? तो यह गेहूं की किस्म होती है। इनमें से कौन एक जैव खाद नहीं है? तो जैव खाद के रूप में बे, बैसिलस थ्यूरिनजिएंसिस जो कि नहीं है जैव खाद। जैव जीवाणुओं के समूह जो फफूंदी के तंतुओं से जुड़कर जाल जैसी संरचना बनाते हैं क्या कहलाते हैं? तो यह फ्लक्स कहलाएंगे। प्रोबायोटिक्स क्या है? तो यह सुरक्षित प्रतिजैविक होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, बैसिलस थ्यूरिनजिएंसिस द्वारा स्रावित अविष प्रोटीन इनमें से कौन है? तो यह क्राई प्रोटीन होता है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इनमें से से पश्च विषाणु कौन है? तो पश्च विषाणु के रूप में ह्यूमन इम्यूनोडेफिशिएंसी वायरस होता है, एच आई वी। इनमें से कौन सी बीमारी प्रतिऊर्जक द्वारा उत्पन्न होता है? तो प्रतिऊर्जक द्वारा उत्पन्न होने वाला बीमारी वो होता है हे ज्वर, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रकाश रासायनिक धूम कोहरा इनमें से किससे बनता है? तो यह सल्फर डाइऑक्साइड एवं पेन एवं धुआं से बनता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न को देखेंगे और यहाँ पे प्रश्न है कि मनुष्य में हिम अंधता का मुख्य कारण इनमें से कौन से हैं? तो मुख्य कारण होता है स्वच्छ मंडल का हिम अपरदन। डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। वायुमंडल के निचले भाग से शिखर तक वायु स्तंभ यानी कि कॉलम में ओजोन की मोटाई किस इकाई में मापी जाती है? तो यह यानी कि इसे डॉब्सन इकाई से मापते हैं। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। विश्व में पाए जाने वाले जैव विविधता हॉट स्पॉट की संख्या इनमें से कौन सी है? तो यह चौंतीस होती है। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इनमें से कौन सा ग्रीन हाउस गैस है? तो ग्रीन हाउस गैस के रूप में मीथेन भी होता है, कार्बन डाइऑक्साइड होता है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन भी होते हैं, यानी कि सी एफ सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन, यानी कि डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इनमें से सभी जो कि ग्रीन हाउस गैस के रूप में होता है। तो दोस्तों 2018 का प्रश्न खत्म हो चुका है। तो अब देखेंगे 2017 के प्रश्नों को। तो चलिए देखते हैं।
और यहाँ पे 2017 का प्रश्न भी आ चुका है आपके सामने, तो देखेंगे 2017 का प्रश्न। और यहाँ पे फर्स्ट नंबर प्रश्न है कि निम्न में से कौन द्विगुणित संरचना है? तो द्विगुणित संरचना के रूप में युग्मनज होता है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओंकोजीन इनमें से किसके लिए उत्तरदायी होता है? तो यह खासकर कैंसर के लिए उत्तरदायी होता है। आप लोग देख भी सकते हैं कि कितने प्रश्न दोहराया गया है। और इनमें से कौन पौधा जलोदभित्ति होता है? तो जलोदभित्ति के रूप में सिंघाड़ा होता है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। शरीर के बाहर होने वाले निषेचन को क्या कहेंगे? तो इसे हम इन बीवी कहेंगे, बीवे बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि विश्व पर्यावरण दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो यह फिफ्थ जून को मनाया जाता है विश्व पर्यावरण दिवस, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। सर्टोली कोशिकाएं कहाँ पाई जाती है? तो यह वृषण में पाई जाती है, यानी कि मनु यानी कि मनुष्य में पाई जाती है, खासकर नर जाति में। ओपेरॉन मंडल क्या प्रदर्शित करता है? तो ओपेरॉन मंडल यह जीन का रेगुलेशन प्रदर्शित करता है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन जंतु उभयलिंगी नहीं है? तो उभयलिंगी नहीं है वो होता है घरेलू मक्खी, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न को देखेंगे और यहाँ पे प्रश्न है कि इनमें से कौन सा नाइट्रोजिनस बेस डीएनए में नहीं होता है? तो इनमें से जो बी है यानी कि यूरासिल, इसमें डीएनए में नहीं होता है, यानी कि nitrogenous base. Red data book में सम्मिलित होता है। तो विलुप्त हो रहे पौधों की सूची भी, दुर्लभ पौधों की सूची भी, आपत्तिग्रस्त प्राणियों की सूची भी, यानी कि डी इसका राइट आंसर होगा। इनमें से सभी जो कि रेड डाटा बुक में सम्मिलित होता है। पुष्पासन खाया जाता है, तो पुष्पासन खाया जाता है सेब का। डीएनए इनमें से किसका आनुवंशिक पदार्थ होता है? तो यह टीएमबी का, बैक्टीरियोफेज का भी, यानी कि सी इसका राइट आंसर होगा दोनों का। चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं और यहाँ पे प्रश्न है कि जनसंख्या अधिक होने से क्या होता है? तो जनसंख्या अधिक होने से जमीन की कमी भी होती है, आय में कमी भी होती है, खनिज पदार्थों की कमी भी होती है, यानी कि डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक्रोसोम इनमें से किसका संभाग होता है? तो एक्रोसोम यह मानव शुक्राणु के सिर का भाग होता है। इनमें से कौन जीवाणु जनित रोग होता है? तो जीवाणु जनित रोग के रूप में कुष्ठ रोग भी होता है, क्षय रोग भी होता है, हैजा भी होता है, यानी कि डी इसका राइट आंसर है जो जीवाणु से होता है। इनमें से सभी मनुष्य यानी कि पुरुष में गुणसूत्र की संख्या होती है, तो इसमें चौवालीस प्लस एक्स वाई होता है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
एसिटाबुलेरिया निम्न में से क्या है? तो एसिटाबुलेरिया यह सेवाल होता है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि अनुन्मील्य परागण वाले पौधे में निश्चित रूप से क्या होता है? तो इसमें हम लोग देखेंगे स्वपरागण होता है। पारिस्थितिक तंत्र के आहार श्रृंखला में ऊर्जा का प्रवाह होता है, तो इसमें एक दिशीय होता है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। इनमें से कौन सा रक्त समूह सार्वभौमिक रक्तदाता है, यानी कि कौन सा जो रक्त समूह है जो सभी को दान कर सकता है? तो वो है डी, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ओ रक्तदाता। सं, एक संकरण क्रॉस का फिनोटिपिक अनुपात क्या होता है? तो इसका अनुपात तीन अनुपात एक होता है। गेंडा अभ्यारण्य किस राज्य में अवस्थित है? तो यह असम में अवस्थित है। डीएनए से एमआरएनए बनाने की क्रिया को क्या कहेंगे? तो इसे हम लोग ट्रांसक्रिप्शन कहेंगे। ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। डब्ल्यू एच ओ यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ध्वनि प्रदूषण का कौन सा मानक सही है? तो यह 20 से 30 डेसिबल, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। मलेरिया रोग उत्पन्न होता है तो मलेरिया रोग यह खासकर मादा एनोफिलिस मच्छर के कारण होता है। किस गैर फली पौधे के जड़ पिंड पीड़ में जैविक खाद मौजूद होता है? तो यह एजो एजोटोबैक्टर। दूध से दही बनाने में किस जीवाणु का उपयोग होता है? तो इसमें लैक्टोबैसिलस नामक जीवाणु का। अर्जित गुणों के वंशागति का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया यानी कि किया गया? तो यह लैमार्क के द्वारा दिया गया था, अर्जित गुणों के वंशागति का सिद्धांत। तो दोस्तों 2017 का प्रश्न भी खत्म हो चुका है। तो अब देखेंगे 2016 में पूछे गए सभी प्रश्नों के आंसर, और यहाँ पे आ चुका है 2016 के सभी प्रश्न। तो इसमें देखेंगे कि भ्रूण कोश की सेंट्रल कोशिका है, तो ये सेंट्रल कोश द्वितीयक केंद्रक होता है, बीस का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे नेक्स्ट प्रश्न है कि बीज चोल खाया जाता है, तो बीज छोल चोल खाया जाता है, यह खासकर नारंगी का। उभयलिंगी प्राणी के रूप में कौन है? तो केंचुआ होता है, जो कि किसानों का मित्र भी इसे कहा जाता है, केंचुआ का। निम्न में से कौन द्विगुणित संरचना है? तो द्विगुणित संरचना के रूप में युग्मनज होता है। ये भी प्रश्न तीन से चार बार अभी तक देख चुके हैं कि द्विगुणित संरचना के रूप में कौन होता है, तो युग्मनज होता है। मानव रुधिर वर्ग वो वर्ग में क्या होता है? तो इसमें एंटीबॉडी ए उपस्थित रहते हैं, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्लोरेला निम्न में से क्या है? तो ये भी प्रश्न दो से तीन बार देख चुके हैं। तो क्लोरेला यह शैवाल का एक प्रजाति होता, सॉरी यह जीवाणु का एक प्रजाति होता है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि क्राइजिन बलकृमि से किस फल को बचाता है? तो यह आम को बचाता है। अम्लीय वर्षा के कारक क्या है? तो अम्लीय वर्षा के कारण होता है यह सी ओ टू और एन ओ टू। सी इसका राइट आंसर है लाइकेन सूचक होता है। तो लाइकेन जो सूचक होता है यह सी ओ टू प्रदूषण का सूचक होता है। मानव साधारणतया ध्वनि तीव्रता सहन कर सकता है। तो मानव अधिक से अधिक कितने ध्वनि को सहन कर सकता है? तो यह 80 से 90 डेसिबल की ध्वनि। बीस का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में से किसमें जल परागण परागण होता है? तो जल परागण पूछा है, तो जल परागण यह खासकर हाइड्रिला में पाया जाता है। Trisomy two N plus one के कारण बच्चे मंदबुद्धि के हो जाते हैं, तो उसे हम लोग क्या कहेंगे? तो इसे हम लोग इनमें से कोई नहीं कहेंगे, यानी कि इसे हम लोग कुछ और ही कहेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है कि डी एन ए यानी कि डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। D N A D N A fingerprinting निम्न में से क्या है? तो यह डीएनए टाइपिंग होता है, डीएनए प्रिंटिंग, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में से किस डीएनए अणु में प्यूरिन है? तो प्यूरिन या खासकर ए एवं सी में होता है। एड्स बीमारी में एचआईवी किस कोशिका को नष्ट करता है? तो यह सी कोशिका को नष्ट कर देता है एड्स बीमारी। गिर राष्ट्रीय उद्यान विख्यात है, तो गिर राष्ट्रीय उद्यान विख्यात विख्यात है यह खासकर चित्ता के लिए है। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। न्यूक्लिक अम्ल के नाइट्रोजन बेस के बीच कौन सा बंधन पाया जाता है? तो इसमें पेप्टाइड बंधन पाया जाता है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न कि कैंसर किस कारण से होता है? तो कैंसर यह ओको अंकोजीन्स के द्वारा होता है कैंसर। कल्याण सोना किसका किस्म होता है? तो कल्याण सोना यह गेहूं के प्रोन्नत किस्म और सोना ए एवं सी दोनों सही है। निम्न में से कौन एकल कोशिका प्रोटीन है? तो स्पाइरुलिना जो कि एकल कोशिका प्रोटीन के रूप में है। किसमें कृत्रिम बीज का निर्माण किया जाता है? तो बहुभ्रूण में कृत्रिम बीज का निर्माण किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि बी डीएनए के एक पूर्ण घुमाव में नाइट्रोजनस बेस के कितने पेयर्स होते हैं? तो इसमें पन सॉरी दस पेयर्स होते हैं। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बी डीएनए में तो बी डीएनए में पंद्रह होता है नाइट्रो नाइट्रोजिनस बेस, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें पेयर्स की संख्या बी डीएनए में पंद्रह होती है। ए सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न के निम्न में कौन विषाणु जनित रोग है? तो विषाणु जनित रोग के रूप में फ्लू भी होता है, पोलियो भी होता है, एड्स भी होता है, यानी कि डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। डोडो है तो डोडो यह एक प्रकार का डी इसका राइट आंसर होगा, इनमें से कोई नहीं है डोडो। चौबीस का डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि जीवाणु में पाया जाता है, तो जीवाणु में यह खासकर प्लाज्मिड डीएनए और आरएनए पाया जाता है, ए एवं सी दोनों पाया जाता है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो नेक्स्ट प्रश्न है, द्विसंकर क्रॉस का फिनोटिपिक अनुपात क्या होता है? द्विसंकर, तो द्विसंकर का जो फिनोटिपिक अनुपात होता है नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक होता है। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सूक्ष्म प्रजनन में कराया जाता है, तो इसमें अलैंगिक प्रजनन और समान आनुवंशिक गुणों वाले पौधों का सूक्ष्म प्रजनन कराया जाता है। डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए एवं बी दोनों। दूध से दही बनाने में किस जीवाणु का उपयोग किया किया जाता है? तो लैक्टोबैसिलस नामक जीवाणु का। ये भी प्रश्न दो तीन बार हम लोग रिपीट कर चुके हैं अभी तक। तो दोस्तों 2016 का प्रश्न भी खत्म हो चुका है, तो अब देखेंगे 2015 में पूछे गए सभी प्रश्नों के आंसर। और यहाँ पे 2015 का प्रश्न भी आ चुका है आपके सामने, तो चलिए देखते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि जब संतति की उत्पत्ति जनक द्वारा होती है तब यह क्या कहलाता है? तो इसे हम लोग अलैंगिक जनन कहेंगे। मुकुलन द्वारा प्रजनन किसमें होता है? तो यह ईस्ट में मुकुलन के द्वारा होता है। ये भी प्रश्न दो से तीन बार देख सकते देख चुके हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि मानव युग्मकों में गुणसूत्रों की कितनी संख्या होती है?
तो गुणसूत्र की संख्या तेईस होती है। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अंड प्रज प्रजक है तो अंड प्रजक होता है, यह मुर्गी में भी होता है, सांप में भी होता है, मगरमच्छ में भी होता है। डी इसका राइट आंसर है, इनमें से सभी में होता है अंड प्रजक। द्विगुणित होता है तो द्विगुणित यह युग्मनज होता है, ये भी कितने बार रिपीट हो चुका है ये प्रश्न। किस फल में बीज चोल पाया जाता है, ये भी प्रश्न काफी बार पूछा जा चुका है अभी तक। तो बीज चोल यह खासकर लीची में पाया जाता है। इको आर आई इंजाइम का स्रोत क्या होता है? तो इको आर आई इंजाइम का स्रोत होता है E coli. Option number B इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो नेक्स्ट प्रश्न को देखेंगे। एसओ टू प्रदूषक का सूचक होता है, तो एसओ टू प्रदूषक का सूचक होता है तो यह लाइकेन का होता है। बी इसका राइट आंसर होता है। टी लिम्फोसाइट का, टी लिम्फोसाइट उत्पन्न होता है तो टी, टी लिम्फोसाइट यह अस्थि मज्जा से उत्पन्न होता है। यह भी प्रश्न कितने बार देख चुके हैं। शहद का निर्माण कौन करती है? तो शहद का निर्माण कार्यकर्ता मधुमक्खी करती है। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न के वीर्य को किसमें हिमीकृत किया जाता है? तो वीर्य को हम लोग रेफ्रिजरेटर में करते हैं। नेक्स्ट नंबर निम्नलिखित में कौन सी बीमारी मुर्गियों में होती है? तो मुर्गियों के में बी हैजा भी होती है, रानी खेत भी होती है, यानी कि बी और डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रोटोप्लास्ट कल्चर का फ्यूजोजेन क्या है? तो यह पीई यानी कि पेग है, पीईजी है, प्रो, प्रोटोप्लास्ट कल्चर का फ्यूजोजेन पीईजी है। ऑन्कोलॉजी किसका अध्ययन है? तो ऑन्कोलॉजी या कैंसर का अध्ययन होता है। नेक्स्ट प्रश्न कि इडली एवं डोसा का आटा किस सूक्ष्मजीव के प्रयोग से बनता है, यानी कि बनाया जाता है? तो यह जीवाणु सूक्ष्मजीव यानी कि के प्रयोग से बनाया जाता है। टी प्लाज्मिड किसमें पाया जाता है? टी आई प्लाज्मिड पूछा है, तो टी आई प्लाज्मिड या एक्रोबैक्टीरियम एवं ट्यूमोफेशियंस में पाया जाता है। ये भी प्रश्न दो से तीन बार अभी तक देख चुके हैं। एगारोज किससे प्राप्त किया जाता है? तो एगारोज या समुद्र घास से प्राप्त किया जाता है। यौन संचारित रोग होता है, तो यौन संचारित रोग के रूप में गोनोरिया होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि आनुवंशिक कूट में कितने कूट होते हैं? तो इसमें चौंसठ कूट होते हैं। वर्णांधता में रोगी नहीं पहचान पाता है, तो इसमें रोगी को लाल एवं हरा रंग में कोई अंतर नहीं दिखाई पाता है कि यह लाल रंग है या हरा, तो इसमें रोगी नहीं पहचान पाता है। ओपेरॉन मंडल प्रस्तावित किया जाता है, किया था, ओपेरॉन मंडल प्रस्तावित किया था, तो यह जो जेकब और मोनाड ने, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। एकिडना है, तो एकिडना यह योजक कड़ी होता है। निम्न में से कौन कीटभक्षी पौधा है? कीटभक्षी पौधा के रूप में ड्रासेरा और नेपेंथिस है, यानी कि ए एवं सी दोनों इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, शुक्राणु जनन का नियंत्रण किसके द्वारा होता है? तो शुक्राणु जनन का नियंत्रण यह एल एच से होता है। मानव रुधिर ए बी वर्ग में होता है, तो मानव रुधिर वर्ग ए बी में होता है। एंटीबॉडी अनुपस्थित रहते हैं, यानी कि एंटीबॉडी नहीं रहते हैं। गोल्डन राइस में पाया जाता है, तो गोल्डन राइस में खासकर विटामिन ए पाया जाता है। मेंडल ने प्रस्तावित किया था, तो मेंडल ने अनुवांशिक के अनुवांशिकता के नियम को प्रस्तावित किया था। मेंडल ने सर्वप्रथम अपने खोज में मटर के पौधे का प्रयोग किया था। मिट्टी को उपजाऊ बनाने में सहायक होता है, तो मिट्टी को उपजाऊ बनाने में सहायक सबसे अधिक होता है तो जैविक खाद होता है। तो दोस्तों 2015 का भी प्रश्न भी खत्म हो चुका है, तो आप देखेंगे 2013 का प्रश्न, क्योंकि 2014 में ऑब्जेक्टिव नहीं पूछे गए थे, वह one liner answer question answer पूछे गए थे। 2013 का प्रश्न को देखेंगे और यहाँ पे आ चुका है 2013 का प्रश्न भी आपके सामने, तो देखते हैं इनके प्रश्न को। भ्रूणपोष में कितने क्रोमोसोम होते हैं? तो भ्रूणपोष में थ्री एन होते हैं, यानी कि तीन के गुणज होते हैं। वायु परागित पुष्प सामान्यतः होते हैं, तो यह छोटे एवं रंगहीन होते हैं। बी एवं सी दोनों इसका राइट आंसर हो जाएगा, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिडल जांच से किसका पता चलता है? अब तो बिडल जांच से एड्स का पता चलता है कि एड्स है या नहीं। कान्हा राष्ट्रीय मशहूर है, तो यह खासकर बाघ के लिए मशहूर है कान्हा राष्ट्रीय। प्रतिकोडोन पाए जाते हैं, तो यह टी आर एन ए में पाया जाता है। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
द्विसंकर क्रॉस में अनुलक्षणी फेनोटाइपिक अनुपात होता है। तो ये भी प्रश्न काफ़ी बार पूछे जाएगा। नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक होता है द्विसंकर क्रॉस में। निम्न में से किसे कॉपर टी रोक, रोकता है? तो कॉपर टी निषेचन को रोकता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। कानों पर बल की बहुलता का जीन पाया जाता है तो वाई क्रोमोसोम पर। ए इसका राइट, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पारिस्थितिक तंत्र शब्द के उपयोग का श्रेय दिया जाता है तो टॉन्सली को दिया जाता है पारिस्थितिक तंत्र का श्रेय। प्रत्येक पादप कोशिका से पूर्ण पौधा बन सकता है तो इस गुण को क्या कहेंगे? तो इसे हम लोग टो टोटी पोटेंसी कहेंगे। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, टोटी पोटेंसी। तो और यहाँ पे जो ग्यारह नंबर से जो प्रश्न है, ये प्रश्न अब हमारे बोर्ड एग्जाम में इस प्रश्न से अब नहीं पूछे जाते हैं। तो दस प्रश्न ही इससे हम लोग के बोर्ड एग्जाम से पूछे जा सकते हैं। तो अब देखेंगे 2012 के प्रश्नों को, और यहाँ पे 2012 का प्रश्न भी आपके सामने आ चुका है। तो देखेंगे कि गैमिट निर्माण को क्या कहते हैं। तो गैमिट निर्माण को हम लोग गैमीटोजेनेसिस कहेंगे। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि निषेचन क्या है? तो निषेचन यह अंडा एवं सेकेंडरी न्यूक्लियस का संयोजन होता है। निषेचन। आनुवंशिकी के जनक कौन है? तो है Mendel, Gregor John Mendel. Crossing over किस अवस्था में होता है? तो क्रॉसिंग ओवर या लेप्टोटीन में होता है। लेप्टोटीन अवस्था में क्रॉसिंग ओवर होता है। न्यूक्लिक अम्ल पॉलीमर है, तो न्यूक्लिक अम्ल जो पॉलीमर होता है या न्यूक्लियोटाइड का होता है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। या केमिस्ट्री का भी प्रश्न देखा जा सकता है। नेक्स्ट प्रश्न कि एलिफेंटिसिस का कारक क्या है? एलिफेंटेसिस का जो कारण सबसे अधिक होता है यह बुचेरिया से होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सातवां नंबर प्रश्न बायोगैस में होता है, तो बायोगैस में यह खासकर C O two, H two S, C H four यानी कि डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इनमें से सभी होता है बायोगैस में। पीसीआर से जांच होती है, तो पीसीआर से जांच होती है कैंसर का। नेक्स्ट प्रश्न है कि इनमें से कौन से उभयलिंगी स्रायी पादप नहीं है? तो उभयलिंगी स्रायी पादप नहीं है तो वो होता है पपीता। इसका राइट आंसर हो जाए। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। ये भी काफी बार दोहराया जा चुका है। अब देखेंगे 2011 के प्रश्नों को।
और यहाँ पे 2011 का प्रश्न है कि डीएनए पायरिमिडीन में पाया जाता है, तो डीएनए पायरिमिडीन में पाया जाता है थायमीन एवं साइटोसिन, साइटोसिन। एनीमोफिली नामक परागण किसके द्वारा होता है? तो यह हवा के द्वारा होता है। एक पारिस्थितिक तंत्र में हरे पौधे होते हैं, तो यह उत्पादक के रूप में होते हैं हरे पौधे। मेंडल ने चयन किया था तो टमाटर के पौधे का। निम्न में कौन एक लिंगी है? सॉरी, और यहाँ पे चौथा नंबर प्रश्न है कि मेंडल ने चयन किया था टमाटर का नहीं, गलत है, यह गार्डन मटर का, मटर का प्रयोग किए थे यानी कि मेंडल ने। ए सी डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन एक लिंगी है? तो एक लिंगी के रूप में पपीता होता है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन आहार श्रृंखला का सही है? आहार श्रृंखला कौन सही है? तो वो है घास, बकरी, शेर। घास जो बकरी खाती है, बकरी को शेर खाता है मांस। बीस का राइट आंसर हो जाएगा। गोल्डन या सुनहरा धान में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो इसमें विटामिन ए पाया जाता है। ये भी प्रश्न काफ़ी बार दोहराया जा सकता है। गिर अभ्यारण्य प्रसिद्ध है, ये भी काफ़ी बार दोहराया जा चुका है अभी तक। तो गिर अभ्यारण्य उदाहरण है या शेर के लिए खासकर न्यूक्लियोसाइड है, तो न्यूक्लियोसाइड यह होता है शुगर प्लस फास्फेट का। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दसवां नंबर प्रश्न है कि एंटीकोडॉन्स किसमें पाया जाता है? तो यह खासकर टी आर एन ए में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों यह भी सेशन खत्म हो जाएगा, हो चुका है। तो अब देखेंगे 2010 में पूछे गए सभी प्रश्नों के आंसर। तो और यहाँ पे देखते हैं कि इंटोमोफिली नामक परागण किसके द्वारा होता है? तो यह कीड़ा के द्वारा होता है। कॉपर टी रोकता है, तो कॉपर टी निषेचन को रोकता है। मेंडल के नियम का एक अपवाद क्या होता है? तो अपवाद के संलग्नता होता है मेंडल के एक अपवाद। ये सभी काफ़ी बार दोहराया जा चुका है अभी तक जितने भी प्रश्न हम लोग देखे हैं उनमें। और यहाँ पे चौथा नंबर प्रश्न के निम्न में से कौन यौन संचारित रोग है? तो यौन संचारित रोग के रूप में सील से ऑप्शन नंबर सील सी है, सॉरी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आरएनए के पायरिमिडीन में पाया जाता है, तो आरएनए के पायरिमिडीन में पाया जाता है साइटोसिन एवं यूरेसिल। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ट्रिपल एंटीजन की टीका का उपयोग नहीं होता है, तो सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा टाइफाइड के लिए। पीसीआर विधि आवश्यक है, तो पीसीआर विधि खासकर यह
डीएनए संवर्धन में उपयोग आवश्यक होता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में कौन सी ग्रीन हाउस गैस है? तो ग्रीन हाउस गैस के रूप में नाइट्रोजन, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नाइट्रोजन का महत्वपूर्ण माना जाता है और यहाँ पे रहता है कि इनमें से सभी, तो इनमें से सभी भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे पूछा है ग्रीन हाउस गैस नहीं है तो है नाइट्रोजन। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन मीथेन, सीओ टू, क्लोरोफ्लोरोकार्बन ये सभी ग्रीन हाउस गैस के उदाहरण होते हैं। एच आई वी निम्न में से किसका कोशिका पर, यानी किस कोशिका पर आक्रमण करता है एच आई वी? तो यह खासकर टी हेल्प कोशिका पर आक्रमण करता है। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान प्रसिद्ध है, तो यह बाघों के लिए प्रसिद्ध है। तो यह भी सेशन खत्म हो चुका है। अब देखेंगे लास्ट यानी कि अंतिम जीव विज्ञान के प्रश्नों को, यानी कि जीव विज्ञान 2009 में पूछे गए सभी प्रश्नों के आंसर। इनमें से कौन नर युग्मक से संयोजन पर भ्रूण पोष बनाता है? तो यह सहायक कोशिका बनाता है भ्रूण पोष। स्तनधारी के शुक्राणु के मध्य भाग में क्या पाया जाता है? तो मध्य भाग में माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है। एक जीन जोड़ा दूसरे जीन जोड़े के प्रभाव को दबा देता है, इस घटना को क्या कहते हैं? तो इस घटना को हम लोग प्रभाविता कहेंगे। डीएनए अणु में साइटोसिन 18% है, तो एडिनिन का प्रतिशत क्या होता है? तो एडिनिन का प्रतिशत होता है 36%। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। बढ़ता त्वचा कैंसर एवं उत्परिवर्तन दर की अधिकता किसके कारण होता है? तो यह ओजोन परत के कमी से होता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि विडाल परीक्षण किसकी पुष्टि के लिए किया जाता है? तो यह खासकर टाइफाइड के लिए किया जाता है। ट्रांसफर आरएनए में पाए जाने वाले तीन क्षारकों का क्रम जो संदेशवाहक आरएनए कोडॉन से बंधता है क्या कहलाता है? तो इसे हम लोग त्रिक कहेंगे। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर। संलग्नता समूह की संख्या उस कोशिका के लिए क्या होगी जिनमें टू एन बराबर फोर्टीन है? तो यह दस होगी। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे प्रश्न की बुचेरेरिया ब्रेंकोटी आदमी में फाइलेरिया रोग पैदा करता है, यह किस समूह का है? तो यह विषाणु समूह का होता है। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अत्यधिक एल्कोहल लेने से शरीर का कौन सा अंग सबसे अधिक प्रभावित होता है? तो सबसे अधिक यकृत होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों आज का महत्वपूर्ण सेशन खत्म करते हैं, इतना ही प्रश्न हम लोग 2020 से 2009 तक देख चुके हैं। तो अगर ये सेशन सेशन अगर ये सेशन अगर ये सेशन आप लोगों को अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और इस चैनल से नए जुड़े हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।